हाँ नमस्कार बच्चों। इस वीडियो में हम बात करेंगे अकबर की धार्मिक नीति और उस धार्मिक नीति में मुख्य रूप से अकबर ने जो एक धर्म की एक स्थापना की थी, जिसको Din i Ilahi के नाम से जाना जाता है। क्या था Din i Ilahi? Din i Ilahi जिसको तौहीद इलाही के नाम से भी जाना गया है, ये एक प्रकार से एक कोड ऑफ कंडक्ट के रूप में ज़्यादा था, धर्म कम होके कोड ऑफ कंडक्ट ज़्यादा था। और इसकी स्थापना जो एक आचार संहिता थी जिसकी स्थापना अकबर द्वारा पंद्रह सौ बयासी में की गई थी। हम देख रहे हैं कि Din i Ilahi की स्थापना के लिए विंसेंट स्मिथ ने अपनी पुस्तक अकबर द ग्रेट मुगल्स में अकबर की कटु आलोचना की गई है और उसने इसे अकबर की मूर्खता का प्रतीक माना है। ऐसा मानने के पीछे स्मिथ, स्मिथ का ये अभिप्राय था कि Din i Ilahi की सफलता की स्थापना करके अकबर द्वारा पैगंबर बनने का प्रयास किया गया है, किंतु अंततः अकबर का ये Din i Ilahi पूर्णतः असफल रहा। इस रूप में स्मिथ ने इस अकबर को इसको मूर्खता का प्रतीक बताया कि ये बेवकूफ़ी भरा कदम था। लेकिन ऐसा कहना ज़्यादा ठीक नहीं है, क्योंकि Din i Ilahi की स्थापना के पीछे अकबर का जो वास्तविक उद्देश्य पैगंबर बनना ना नहीं था, क्योंकि अकबर जैसा व्यवहार व्यवहारिक और बुद्धिमान शासक इस प्रकार की मूर्खता नहीं कर सकता था, बल्कि उसकी स्थापना के पीछे उसका मुख्य उद्देश्य विभिन्न धर्मों में सद्भाव और एकता स्थापित करना था। क्योंकि जैसा कि अबुल फजल लिखता है कि विभिन्न धर्मों के लोगों द्वारा एक दूसरे के धर्मों के प्रति विद्वेष और घृणा का भाव देखकर अकबर को बहुत दुख पहुंचता था और वे सब धर्मों में एकता और सद्भाव स्थापित करना चाहता था। तो Din i Ilahi को स्थापित करने या लागू करने के पीछे ये एक सबसे बड़ा मोटिव दिखाई देता है। साथ ही Din i Ilahi वास्तविक रूप से धर्म था ही नहीं देखा जाए तो, क्योंकि ये किसी भी धर्म के लिए आवश्यक शर्तों को पूरा नहीं करता था। और Din i Ilahi वास्तविक रूप से एक सामाजिक और धार्मिक संगठन था और अकबर द्वारा इसमें विभिन्न धर्मों की अच्छी अच्छी बातों को समाहित करके और इसको लागू करने की कोशिश की गई थी। Din i Ilahi के जैसे कुछ सिद्धांतों की हम बात करें तो Din i Ilahi के कुछ सिद्धांत हैं, उसमें हम बात कर रहे हैं कि इसके एक सदस्य जो भी मेंबर इसका बनता था एक दूसरे को अभिवादन करने के लिए अल्लाह अकबर और जिल्ले जल्लालहू का प्रयोग करते थे। दूसरी बात थी कि Din i Ilahi के सभी सदस्यों को अपने जीवन काल में ही जो है मृत्यु भोज देना अनिवार्य था। यानी मृत्यु भोज नहीं कहना चाहिए, उसको जीवंत बोला जाता है। स्वयं के ज़िंदा रहते हुए ही भोजन खिलाना लोगों को। मृत्यु के पश्चात जो भोजन होता है वो मृत्यु भोज होता है, लेकिन जो जीवित रहते हुए किया जाता है उसको जीवंत बोला जाता है एक तरह से, जिससे उन्हें ये ज्ञात रहे कि उनकी कभी भी मृत्यु हो सकती है और वे सदैव सत्कार्य करें। इसके सभी सदस्यों को अपने जन्मदिन पर भोजन देना पड़ता था, यानी बर्थडे पर खाना खिलाने का एक रिवाज उसने शुरू करा और इसके अलावा दान देने की प्रथा उसने चालू की। और इसके अलावा Din i Ilahi के सदस्य जहाँ तक संभव हो सके मांस का प्रयोग नहीं करें, करते थे, नहीं करेंगे, ये एक नियमों में था। इसके अलावा इसके सदस्य किसी भी अल्पवयस्क छोटी लड़की या ज़्यादा वृद्ध महिला के साथ शादी नहीं करेंगे, एज डिफरेंस ना हो शादी में, इसका मतलब ये था। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि कोई ऐसा धार्मिक आयोजन वाला प्रपंच जो है या धार्मिक प्रपंच अकबर का नहीं था, एक सामान्य सी बातें हैं जो आम आचार व्यवहार के अंदर थी, इनको लागू किया जा सकता था। किंतु Din i Ilahi अधिक लोकप्रिय नहीं हो सका, ये इसका एक जो है नकारात्मक पक्ष रहा। और इसके प्रथम श्रेणी के कुल बारह सदस्य थे और बीरबल पहला व्यक्ति था जो इसका सदस्य बना। और अकबर ने Din i Ilahi का सदस्य बनने पर, बनने में जैसा कि उसके कटु आलोचक बदायूनी जो है वो भी मुंतखब तवारीख में लिखता है कि कभी भी अपनी शक्ति और पद का दुरुपयोग उस व्यक्ति ने नहीं किया। जो व्यक्ति स्वेच्छा से इसका सदस्य बने उन्हें इसका सदस्य बनाया गया और दूसरा कोई भी व्यक्ति अपना धर्म छोड़ करके Din i Ilahi को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं था और इसलिए ये अकबर की मृत्यु के साथ ये धर्म भी समाप्त हो गया था। क्योंकि ये थोपा नहीं गया था, स्वैच्छिक था, इसलिए इसको ज़्यादा प्रचार और प्रसार ये जो है Din i Ilahi नहीं कर पाया। तो इस प्रकार इस पे आप जो है एक पचास शब्दों का एक क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं या बड़ा क्वेश्चन भी इस पे पूछा जा सकता है Din i Ilahi पर। Thank you.